प्रेविध्यारतियो आर्सी एजुह बानसुर की ओनलाइन क्लास में आपका हर्द साकत है आज हम फिजिक्स में पढ़ने जा रहे हैं वीमा क्योंकि बहुत ही बेसिक टोपिक है और फ़ड़ा भी है फ़ड़ा लोंग भी है क्योंकि इसमें हमारे बुक में लगभग पचास स साथ वीमा यह हैं तो हम वीमा ही पढ़ेंगे इससे पहले हमने वीडियो में लगवा की पंदरा से बीस वीमा हम पढ़ चुके हैं तो वीमा फिरसी में परिवास रपीट करता हूं कि वीमा क्या होती है कि मूल रासियों को वित्पन रासियों को मूल रासियों में आपन जा करने के लिए उनको वीमा कहा जाता है और देखते हैं वीमा हम दोग कैसे लिखते हैं इनको तो हमें सबसे पहले इसके चार प्राट कर लेते हैं उनको लिखने के लिए इस प्रकार से चार कॉलम में इसको डिवाइड कर लेंगे यहाँ आजाएगा बहुतिक रासियां यहाँ आजाएगा बहुतिक रासियों में समन्द यहाँ आजाएगा वीमे सुत्तर वीमे सुत्तर और यहाँ आजाएगा ऐसा ही मात्र देखो यह है तो यह है आज हम वीमा पढ़ते हैं प्रतिवाल की पढ़ेंगे प्रतिवाल प्रतिवाल एक भोति रासियों होती है प्रतिवाल बराबर होता है बल बटा छेतर फल यह होते हैं बल बटा छेतर फल ठीक है? देख़वागे तो यहाँ हम लगाएंगे बल की वीमा जो क्या होती है? जो होती है M1 जो हम पढ़ चुके हैं पहले की वीडियो में M1 L1 T-2 ठीक है और नीचे क्या है छेतर रफल इसमें होती है L2 क्योंकि यह लंबाय गुना चोड़े होता है रेपन जानते हैं कि जो छेतर रफल होता वह क्या होता है लंबाय गुना चोड़ाई L2 अब देखो यह L2 उपर लेक इसकी पावर क्या हो जाएगी माइनस में मतलब यह हो जाएगा L-1 ठीक है और उपर बचे गई टी माइनस का टू कि यह दो M1 L-1 T-2 यह विमा होगी परतिबलकिर इसका मातर की बात करें से मातर होता है न्यूटन बटा मेटर इसका मातर होता है ठीक है यह था परतिबलकिर वीमा आगे हम बात करें विकर्ति तो विकर्ति भी कई प्रकार के होती है विकर्ति होती है प्रहरमिक लंबाई में परिवर्तन और अंतिम लंबाई में परिवर्तन लंबाई में परिवर्तन तो यानि डेल्टा एल अपॉन एल ठीक है अब देखो यहाँ पे यानि इसको हम यूँ भी लिशकते है इसको गर लिखना चाहेतो जैसे इसको ओलमें नहीं आ रहाई जैसे डेल्टा एल अपॉन एल इसको अब एल बटा एल का मतलब क्या हो भाई एल वन अपॉन यह भी लंबाई है यह लंबाई में परिवर्तन और यह लंबाई है यह होती है प्राष लंबाई अब अब गटा यह अगर हो रहा है यह से मतलब क्या है? याने दिर्मान है ने को लंबाई तो यहां कर जायेगी बहद L1 है और L उपर जायेगी मायन पत्व able 0 या M1 का मान क्या हुआ 0 मायन या Lब क्या हो जायेगा 0 ठीक है लंबाई 0 जायेगी और या समय है नहीं समय क्या हो जायेगा 0 यह no M0, L0, T0 इसका जो मात्रक है ये वीमा हीन होती है और मात्रक हीन भी होती है क्यों इसका कोई मात्रक नहीं होता क्योंकि क्योंकि देखो लंबाई का मात्र क्या होता मेटर ये मिटर दोना वसम क्या हो जाएं कट जाएंगे मेटर मिटर क्या हो जाएं कट जाएगा तो ये वीमा हीन रास से होती है इसकी वीमाान नहीं होती नहीं संब्व मातर होता है far.. इसी प्रकार से जो अगला रासी आ जो आती है कोंन आती है सिक कॉंन बराबर होता है स्काप भ लोड़으 टिर्जा जा बटे तिर्जा चाब बटे तिर्जा अब दोगों चाब बटे तिर्जा अब चाब भी एक तरह से क्या है वह लंबाई है और ये भी तरह से क्या है लंबाई है दूरी है तरह से लंबाई हो गई ये भी क्या है L बटा L L0 हो जाएगी यहां भी इसकरा से क्या आजाएगी कि एम जीरो एलडी रो टीजिरों एनि यह वीमा ऐसी टारी है ऐसी है और यह भी मातर रहीं लेकिन इस में इसका मातर होता है तो यह कौन की वीमा थी ध्यान रखो वीमा ही इंद रासी है पर इसका मातर होता है कौन का इसके बाद में पर्तिवल हो गया विकर्ति हो गया कौन हो गया इसके बाद में हम तिर्जा लेते हैं नेक्स वीमा तिर्जा ठीक है तिर्जा एक तरस लंबय होती है L1 तो देखो L1 पई तरस दूरी है या लंबय है इसका विमा क्या हो जाएगी M0 L1 और T0 और मिट्रिस को हो जाएगा मातर हो जाएगा तो परतिबल है, विकरती है, कोण हो गया तिर्जा हो गई, ठीक है इसके वाग में लेते हैं प्रस्टियत अनाओ आगे में लेते हैं प्रस्टियत अनाओ जो की बल, बटा, लंबाई उसका फॉर्मला होता है तो नेक्स नमवारी रासी है प्रस्टियत अनाओ ये है बल बटा लंबाई ठीक है बल बटे लंबाई यहां लगाओ बल की वीमा जो क्या होती है M1L1T-2 और यहां लगाओ लंबाई वीमा जो क्या होती है L1 होती है क्या होती L1 देखो अब नीची भी L1 है और उपर भी L1 है आपस में क्या हो जाई कर जाएगी यहां तो क्या इधर क्या बचेगा यहां बचेगा M1 L0 T-2 यह बचेगा इधर M1 L0 T-2 अगर हम मातर की बात करें तो Newton प्रति meter इसका हो जाएगा मातर तो इस वीडियों इतना ही आगे हम नेक्स वीडियों में धन करेंगे थेंक्यो